Welcome guys, welcome back to your own channel options guide. तो स्वागत है आपका एक और बहुत ही शानदार डेली मार्केट्स वीडियो में। आज हमारी bank nifty की एक्सपायरी थी एंड क्या कमाल से मार्केट ने आज फिर से हमारे सेटअप पे काम किया। bank nifty में एग्जैक्टली जो हमने आपको बताया था जहां से मार्केट में फॉल आएगा वही लेवल डे हाई बनता है। मॉर्निंग में ही टेस्ट होता है, मार्केट वहाँ रिजेक्शन लेती है और वहाँ से कंटिन्यूस फॉल। Nifty में कल मैंने आपको क्या कहा था यार, मिड में लेवल्स नहीं बन रहे मिड में, पर मुझे रिसर्च के थ्रू एक ट्रेंड लाइन मिली है और आपके सामने मैंने लाइव ड्रॉ करके दिखाई थी कि भाई कैसे ये मैं बना रहा हूँ ताकि आप थोड़ा लर्न भी कर सको। आज मैजिकली उस ट्रेंड लाइन ने काम किया। पूरा दिन हम ट्रेंड लाइन के बिलो थे और ट्रेंड लाइन से ही हमें मार्केट में फॉल देखने को मिला। तो दोनों ही जगह परफेक्ट सेटअप पे मार्केट ने काम किया। होप आपने अच्छे ट्रेड्स बनाए होंगे क्योंकि इससे मैजिकल ट्रेड्स आपको, इससे मैजिकल सेटअप आपको नहीं मिल सकता। ये हम डेली प्रूव करते हैं। एंड कल अब Nifty की एक्सपायरी है तो उसकी भी बात करेंगे डिटेल में, लेकिन सबसे पहले चैनल पे नए हैं, डेली आप ऐसा मैजिकल सेटअप मिस नहीं करना चाहते तो कर लो यार subscribe. Best possible setup daily आपको यही मिलेगा। ये हम मोर देन थ्री ईयर से प्रूव कर रहे हैं, आज भी वही आपको दिखाई देगा और डेली यही होता है। तो ज़रूर सब्सक्राइब कर ले अगर आपने अभी तक नहीं किया है, और लाइक भी कर दिया करो यार, क्या कंजूसी करते हो, इतनी परफेक्ट वीडियो डेली बनाते हो लाइक नहीं कर पा रहे हो, पता नहीं यार क्या चाहते हो आप लोग। चलिए एनालिसिस पार्ट पे आते हैं। पहले bank nifty की बात करते हैं। ओपनिंग गैप डाउन हुई, लेकिन हमारे डिस्कशन क्या थी कि भाई 48,950 इंपॉर्टेंट लेवल है लोअर साइड सपोर्ट का। अगर ये ब्रेक हुआ, अगर मार्केट इसके बिलो है तो फिर मार्केट में फॉल आएगा और मार्केट नेगेटिव होगी। बहुत सिंपली ये डिस्कस किया था। देखो ओपनिंग लोअर साइड हुई, पहली कैंडल से हम लेवल को टेस्ट करते हैं, लेकिन रिजेक्शन फेस करते हैं, रेजिस्टेंस फेस करते हैं और कंटिन्यूस हम लेवल के बिलो ही है। अब बहुत क्लियर है ना, 48,950 के बिलो मार्केट में फॉल आएगा, यही तो आपको बताया था। और देख लो वही फॉल। और टारगेट हर बार कहता हूँ, मूव आएगा लेवल टू लेवल आएगा, ऐसा कोई रैंडम मूव नहीं है कि भाई यहाँ फॉल आ गया तो बस फॉल ही आ रहा है, कोई लेवल्स पे काम नहीं हो रहा, ऐसा नहीं होगा। एंट्री भी लेवल से मिलेगी और जहां तक टारगेट है वो भी लेवल्स होंगे और वहां पे मार्केट काम करेगी। लोअर साइड नेक्स्ट लेवल क्या है, 48,625, ये हमारा टारगेट था। एक्सपायरी वाले दिन 300 पॉइंट्स का अगर आपको फॉल कैच करने को मिल रहा है, इजीली कैपिटल डबल होता है यहाँ पे। तो अगर आपने ये ट्रेड बनाया होगा बहुत ही परफेक्ट फॉल, फिर मार्केट इस लेवल पे आके सपोर्ट भी लेती है, बहुत टाइम स्पेंड करती है क्योंकि लेवल था। डे एंड में फिर काइंड ऑफ ये भी ब्रेक होता हुआ दिखता है, नेक्स्ट लेवल तक आते हैं। लेकिन जो सबसे अच्छा ट्रेड था ना वो मॉर्निंग में यही था। डे एंड में मूव बहुत आया लेकिन बहुत वेट करा है मार्केट ने। ये जो मूव आया ना बाद में, ये जो फॉल आया ये बहुत लेट आया है। इतना टाइम अगर आप होल्ड करते ट्रेड को तो प्रीमियम डिके ही होता, एंट्री बीच में कहीं मिल नहीं रही थी। तो बेस्ट ट्रेड मॉर्निंग में ही था, लेवल टू लेवल ट्रेड आया, यही सेटअप में ट्रेड डिस्कस किया था। ये लेवल ब्रेक होगा, यहाँ तक फॉल आएगा, ये हमारा टारगेट होगा।
एग्जैक्ट यही ट्रेड कल की वीडियो में डिस्कस किया था और देख लो मैजिकली मार्केट में काम हुआ है, बाकी लेवल्स पे काम हुआ है। देखो फॉल आया तो डेलो भी हमारा लेवल बना, नेक्स्ट लेवल था forty eight four hundred, exact डेलो वही बना। वहां से जब बाउंस आता है फिर मार्केट दोबारा आके रेजिस्टेंस इसी लेवल पे फेस करती है। देखो डे एंड में यहीं तक दोबारा आते हैं। तो हर चीज़ लेवल टू लेवल होती है, बस यूज़ कर लो लेवल। डेली समझाता हूँ, जिस दिन यूज़ करने लगोगे आपको अपनी trading में डिफरेंस दिखाई देगा। ठीक है, ये bank nifty की बात हुई, बहुत ही अच्छा सेटअप्स था क्योंकि हमारे पास पहले से लेवल्स थे, लेकिन Nifty में ऐसी कहानी नहीं थी। Nifty में बिल्कुल अलग था, मिड में लेवल्स ही नहीं थे, मार्केट ने ज़्यादा काम किया ही नहीं था मिड में लेवल्स पे, तो लेवल्स थे ही नहीं। तो मैंने आपको कल रिसर्च करके ये ट्रेंड लाइन बताई थी। एक बार जूम आउट कर देता हूँ ताकि आपको ट्रेंड लाइन दिखाई दे जाए कि हाँ भाई वही ट्रेंड लाइन है जो कल मैंने आपको दिखाई थी। ये देख लो सेम ट्रेंड लाइन है। और आप लोग पूछ रहे थे यार लेवल क्या है ट्रेंड लाइन का, पॉइंट्स क्या है, यार मैं आपके सामने मार्क करके आपको दिखा रहा हूँ। अब इससे ज़्यादा क्या करूँ, आपको सामने तो पॉइंट्स दिख रहे हैं। फाइव मिनट टाइम फ्रेम का चार्ट है, ये पॉइंट्स आपको कनेक्ट करने थे और वहाँ से ये ट्रेंड लाइन आपको मिल जाती। यहाँ टॉप यहाँ बना था ट्रेंड लाइन पे, उसके बाद ये दोनों लेवल्स पे ट्रेंड लाइन ने काम किया था। तो परफेक्टली कल ये ट्रेंड लाइन डिस्कस की थी, आज मार्केट ने इस ट्रेंड लाइन पे काम भी कर दिया। देखो आज क्या हुआ, ये देखो मॉर्निंग में गैप डाउन ओपनिंग, लेकिन लेवल पे, लेवल मैंने आपको लोअर साइड क्या कहा था, एक ही लेवल है। अप साइड हमारे पास लेवल था ट्वेंटी टू नाइन ट्वेंटी, उसके बाद कोई लेवल ही नहीं था। जब लेवल नहीं बनता तो हम नहीं बताते हैं। उसके बाद बीच में ये ट्रेंड लाइन थी और डायरेक्टली उसके बाद लेवल था ट्वेंटी टू सेवन सिक्सटी फाइव। अब मॉर्निंग में क्या हो रहा है, ओपनिंग गैप डाउन हुई लेकिन एग्जैक्टली इसी सपोर्ट लेवल पे, और यहाँ से मार्केट में हमें बाउंस बैक भी देखने को मिला। डिसेंट बाउंस था, ऑलमोस्ट फिफ्टी पॉइंट्स का बाउंस भी आया है यहाँ पे। फिर दोबारा हम बिलो आ जाते हैं, इस लेवल को ब्रेक करते हैं और मार्केट में फॉल भी आता है। ठीक है, लेवल को लोअर साइड ब्रेक किया हमने और मार्केट में फॉल भी आया। लेकिन जो सबसे अच्छा ट्रेड था ना वो क्या था, यहाँ सडनली क्या हुआ, मार्केट में दो बड़ी ग्रीन कैंडल्स बनी, ऐसा लगा पूरा ट्रेंड ही चेंज हो रहा है, मार्केट बिल्कुल यहाँ से बुलिश हो जाएगी। लेकिन ये जो दो ग्रीन कैंडल्स बनी थी ये आपको एंट्री देने आई थी। बहुत सारे लोग यहाँ बुलिश हो गए होंगे जो मार्केट में बाउंस का वेट कर रहे थे, लेकिन अगर आपके चार्ट्स पे ट्रेंड लाइन मार्क होती तो आपको क्लियरली पता था यार ये बाउंस ज़रूर आया है, लेकिन हम बुलिश अभी नहीं होंगे। बुलिश मार्केट तभी हो सकती है जब ट्रेंड लाइन को ब्रेक कर देगी। मार्केट आई ज़रूर यहाँ, लेकिन मार्केट आई रेजिस्टेंस पे और वहीं से पहली बार भी फॉल आया और सेकंड टाइम फिर मार्केट लेवल पे आती है, ट्रेंड लाइन पे आती है, रेजिस्टेंस फेस करती है और फिर यहाँ से दोबारा फॉल आता है और हमारा टारगेट भी अचीव हुआ ट्वेंटी टू सिक्स नाइन्टी। तो मैजिकली ट्रेंड लाइन ने काम किया। और ये फिर से क्या दिखाता है कि जो हम रिसर्च करते हैं वही चीज़ें हम आपके साथ शेयर करते हैं, तभी हमारा सेटअप इतने अच्छे से काम करता है। जहाँ लेवल्स नहीं बने होते हैं या हमें नहीं मिलते रिसर्च के थ्रू, मैं मना कर देता हूँ यार हमें नहीं दिख रहे लेवल्स। मुझे जो सेटअप में क्लियरली लेवल्स मिलते हैं या जो ट्रेंड लाइन्स या जो भी सेटअप मिलता है वो मैं आपको बताता हूँ। फिबोनाची के थ्रू हमने टॉप निकाला था ना ट्वेंटी थ्री वन हंड्रेड, और लाइफ टाइम टॉप Nifty का यही बना है और यहाँ से हम 400 पॉइंट्स फॉल भी कर चुके हैं। और ये तो मैं आपको दो तीन दिन पहले ही बता चुका हूँ कि यहाँ टॉप बनेगा, इसके अबव हमें मार्केट को चेज नहीं करना है, इसके अबव हमें मार्केट नहीं दिखाई देती है, यहाँ से रिवर्सल भी आ सकता है और वही रिवर्सल मार्केट में आ रहा है। तो इससे ज़्यादा प्रूफ क्या लोगे? इसी वीक हमने मार्केट में टॉप कैच किया, कल ही आपको ट्रेंड लाइन बताई थी, ट्रेंड लाइन ने काम किया, लेवल्स आपने bank nifty में भी देखे मैजिकली काम करते हुए, तो हर चीज़ परफेक्टली काम कर रही है। और इसके अलावा एक और डाउट मैं क्लियर कर देता हूँ, जब भी मैं आपको बताता हूँ ना कि यार अभी रिसेंट टाइम में मार्केट का टॉप यहाँ बनेगा, तो तभी ये भी कमेंट आने लगते हैं, सर पोर्टफोलियो सेल कर दें क्या? ये आपको कभी भी नहीं करना। मैं हमेशा बताता हूँ trading और इन्वेस्टमेंट दोनों बिल्कुल अलग चीज़ें हैं। ये जो लेवल्स हैं, ये जो सेटअप है, ये trading के लिए है। इन्वेस्टमेंट में ये चीज़ें यूज़ नहीं होगी। इन्वेस्टमेंट ये नहीं है कि आज बाय किया फिर एक सप्ताह बाद या एक महीने बाद सेल कर दिया, फिर बाय किया फिर दो तीन महीने बाद सेल कर दिया, उसे इन्वेस्टमेंट नहीं कहते हैं। इन्वेस्टमेंट होती है लॉन्ग टर्म के लिए। ये छोटे मोटे दो चार पाँच परसेंट के डिप से इन्वेस्टमेंट में कोई फ़र्क नहीं पड़ता है। तो आपको हमेशा इन्वेस्टेड रहना, इन्वेस्टमेंट को ऐसे नहीं करना है कि जैसे ही कोई न्यूज़ आई, किसी ने डराया, आपने सेल कर दिया, अरे कभी पोर्टफोलियो बना ही नहीं पाओगे। चलिए अब आज की मार्केट हो चुकी है, बहुत ही अच्छा दिन था एंड कुछ क्वेरीज भी मैंने आंसर कर दिए, लेकिन आगे क्या, कल क्या दिखता है, पहले Nifty की बात करते हैं जिसकी कल एक्सपायरी है, कि क्या करना है, क्या लेवल से क्या सेटअप है। देखो कल एक्सपायरी है तो कौन से लेवल्स यूज़ करेंगे, बिल्कुल सही कहा आपने, फिफ्टीज़ के लेवल यूज़ करेंगे। ट्वेंटी टू सेवन हंड्रेड पहला लेवल है, उसके बाद ट्वेंटी टू सिक्स फिफ्टी, उसके बाद twenty two six hundred level and उसके बाद twenty two five fifty. Every fifties पे लेवल है। अपसाइड भी ट्वेंटी टू सेवन फिफ्टी काफ़ी इंपॉर्टेंट है, क्यों है अभी बताऊंगा। फिफ्टीज़ का लेवल तो है ही, लेकिन ओवरऑल भी इंपॉर्टेंट लेवल है। उसके बाद ट्वेंटी टू एट हंड्रेड, उसके बाद twenty two eight fifty and twenty two nine hundred. Normally हम क्या स्ट्रैटेजी यूज़ करते हैं कि जहां भी मार्केट में ओपनिंग हो उसके नियर बाय के फिफ्टीज़ के लेवल देखो, जिस डायरेक्शन में मार्केट लेवल को ब्रेक करे उस डायरेक्शन में ट्रेड बनाओ। मान लो यहाँ ओपनिंग हो ट्वेंटी टू एट हंड्रेड को अपसाइड ब्रेक करे तो रैली आएगी, और यहाँ ओपनिंग के बाद ट्वेंटी टू सेवन फिफ्टी को ब्रेक किया तो मार्केट में फॉल आएगा। ये नॉर्मल सेटअप होता है। ये सेटअप आपको कब यूज नहीं करना है वो मैं आपको एक बार बता देता हूँ। मोस्ट इंपॉर्टेंट लेवल है ट्वेंटी टू सेवन फिफ्टी। अगर मार्केट इसके बिलो ओपन हो रही है ना तो ये सेटअप हम फॉलो नहीं करेंगे। क्यों? क्योंकि फिर ये मेजर रेजिस्टेंस है। अगर इसके बिलो ओपन होते तो जब तक twenty two seven fifty upside break नहीं होगा Nifty रैली नहीं करेगा, Nifty बुलिश नहीं होगा, क्योंकि यहाँ पे लेवल भी है और ट्रेंड लाइन की भी रेजिस्टेंस एग्जैक्टली इसी लेवल पे। तो कल अगर इसके बिलो ओपन होते हैं तो आपको वेट करना है ट्वेंटी टू सेवन फिफ्टी के ब्रेकआउट का, तब बुलिश होना है, ठीक है। और डाउन साइड के लिए तो सेम स्ट्रैटेजी है, कोई भी लेवल लोअर साइड ब्रेक होगा तो मार्केट में फॉल आएगा और मार्केट नेगेटिव होगी, वो सिंपल है। कोई भी लेवल मान लो ट्वेंटी टू सिक्स एट्टी पे ओपनिंग होती है, उसके बाद ट्वेंटी टू सिक्स फिफ्टी को लोअर साइड ब्रेक करते हैं तो फॉल के लिए ट्रेड बना लो।
लेकिन अगर 22,680 पे ओपनिंग होती है, 22,700 को अपसाइड ब्रेक करते हैं तो बुलिश ट्रेड नहीं बनाना है। क्यों नहीं बनाना? क्योंकि उसके इमीडिएट यहाँ पे फिर रेजिस्टेंस है ट्रेंड लाइन पे। तो होप क्लियर है कि अगर अबव ओपन होते हैं ट्रेंड लाइन के तो सेम स्ट्रैटेजी फॉलो करनी है, लेकिन लोअर साइड ओपन होते हैं तो बुलिश ट्रेड तब बनेगा जब 22,750 ब्रेक होगा, यानी ट्रेंड लाइन ब्रेक होगी। और बेरिश ट्रेड तो वही सेम सेटअप है, बेरिश ट्रेड में कोई सेटअप में अलग चीज़ नहीं है, लेकिन बुलिश ट्रेड में आपको वेट करना है 22,750 के ब्रेकआउट का, तब बुलिश ट्रेड बनाना है। ये है कल के लिए Nifty का सेटअप। अगर थोड़ा भी कॉम्प्लेक्स लग रहा है दोबारा एक बार रिवाइंड कर लेना, या आप मुझे कमेंट में बता देना, मैं दोबारा आपको समझा दूंगा। वैसे तो होपफुली मैंने आपको क्लियरली समझा दिया है। अब ये Nifty की चार्ट्स पे बात होगी, ऑप्शन चेन डाटा क्या कह रहा है एक बार वो भी देख लेते हैं। तो ये है Nifty की ऑप्शन चेन। मेजर रेजिस्टेंस कहाँ पे है? 22,800 पे अब रेजिस्टेंस बन चुकी है। कल यहाँ सपोर्ट था अगर आपको याद हो, और मैंने कहा था ये सपोर्ट ब्रेक होगा तो मार्केट में बड़ा फॉल आ सकता है, वही फॉल आया भी। लेकिन अब ये रेजिस्टेंस का लेवल काम करेगा। Three lakh twenty eight thousand हुआ ये call side, put side one lakh ninety two thousand, तो मोर देन 1 लाख का गैप है, तो रेजिस्टेंस 22,800 लेवल है एज पर ऑप्शन चेन, और सपोर्ट 22,700 पे ही मिल जाता है। जहां क्लोजिंग हुई है वहीं पे सपोर्ट है। क्यों? क्योंकि 1 लाख का गैप यहाँ भी तो मिल रहा है। 2,50,000 हुआ ये put side, call side 1,50,000, तो एक छोटी सी रेंज है कल 22,700 से 22,800। अगर मार्केट में कोई बड़ा मूव आपको प्ले करना है तो वो तब आएगा जब ये रेंज ब्रेक हो जाएगी। और ओवरऑल वही सेटअप है यार जो हमने चार्ट्स पर डिस्कस किया ना, आप सिंपली वो सेटअप फॉलो कर सकते हैं, वही ट्रेड्स बनेंगे। फिफ्टीज़ के लेवल मार्क करने हैं, देखने किस साइड ब्रेक हो रहे हैं उसके अकॉर्डिंग ट्रेड्स बनेंगे। और मोस्ट इंपॉर्टेंट लेवल 22,750 है, उसके पास जब वो मार्केट, तो देखना उस ट्रेंड लाइन पे मार्केट कैसे काम कर रही है। ट्रेंड लाइन को अपसाइड ब्रेक करेगी तो मार्केट बुलिश है, और ट्रेंड लाइन के बिलो है मार्केट तो मार्केट नेगेटिव होगी। ये सिंपल Nifty का कल के लिए सेटअप है। अब bank nifty की भी एक बार बात कर लेते हैं, एक्सपायरी वैसे नहीं है लेकिन फिर भी सेटअप क्या बता रहा है bank nifty का। आज परफेक्ट दिन था bank nifty में, लेकिन कल क्या करना है लेवल्स बता देता हूँ पहले, फिर ट्रेड्स की बात करूंगा। इमीडिएट 48,625 रेजिस्टेंस है, उसके बाद 48,950 से 49,000 का जोन है। लोअर साइड 48,400 सपोर्ट है, उसके बाद 48,165, उसके बाद फिर से एक जोन है 47,940 से 48,000 का। Bank nifty में भी टॉप आपको याद होगा 49,300, हमने bank nifty में भी टॉप कैच किया अभी रिसेंटली, और Nifty में भी, दोनों जगह टॉप बन रहा है। और एक और सीक्रेट बताऊं आपको, 49,300 क्यों टॉप बनने वाला था? ट्रेंड लाइन तो थी ही हमारी पुरानी, लेकिन अगर आप वन डे टाइम फ्रेम में सुपर ट्रेंड मार्क करके देखोगे ना, वो भी मुझे वही लेवल बता रहा था मार्केट का टॉप बनेगा। मार्केट सुपर ट्रेंड अभी सेल साइन के साथ है वन डे टाइम फ्रेम में bank nifty में, और उसका लेवल 49,320 के आसपास है, इसीलिए वहाँ पे टॉप बनने वाला था। और मैंने तो आपको पहले ही बता दिया था, बहुत सारी चीज़ें देखते हैं यार तब आपको प्योर लेवल्स बताते हैं, इसीलिए वो लेवल्स काम करते हैं। तो उसी का ये भी एक एग्जाम्पल है। चलिए सेटअप देख लेते हैं bank nifty का। बुलिश होना है मार्केट को तो 48,625 के आसपास बहुत ज़्यादा टाइम स्पेंड किया मार्केट ने आज।
तो भाई इसे ब्रेक करना पड़ेगा, तब कल bank nifty में रैली आएगी और टारगेट होगा ये जोन। सिंपल ट्रेड है, 48,625 के अबव bank nifty बुलिश होगा, bank nifty में रैली आएगी, आपको कॉल्स में ट्रेड करने हैं और ये अपसाइड जोन हमारा टारगेट होने वाला है। सिंपल क्लियर सेटअप है। डाउन साइड 48,400 सपोर्ट है, आज का डे लो भी है, अगर ये सपोर्ट ब्रेक होगा तो bank nifty में फॉल आएगा, bank nifty नेगेटिव होगा और टारगेट्स पहला 48,165 और उसके बाद ये जोन 47,940 से 48,000। इतना सिंपल क्लियर सेटअप है, होप इसमें कहीं कोई डाउट नहीं है, तो यही सेटअप आपको फॉलो करना है। होप सारी चीज़ें क्लियर हैं। वीडियो अच्छी लगे तो लाइक कर देना। हमसे और ज़्यादा क्लोजली जुड़ना चाहते हैं तो हमारे लिंक के थ्रू आप डीमेट अकाउंट ओपन कर सकते हैं। धन ब्रोकर बार बार सजेस्ट करता हूँ क्योंकि वहाँ ऐसे बहुत सारे गजब के फीचर्स हैं जो आपको और कोई ब्रोकर नहीं देता है, तो ज़रूर धन ब्रोकर में अकाउंट ओपन कर ले हमारे लिंक से अगर आपने अभी तक नहीं किया है। डिस्क्रिप्शन और फर्स्ट कमेंट में आपको लिंक मिल जाएगा। बिल्कुल Free Account है, कोई पैसा नहीं लगता है और ब्रोकरेज फीमेल्स के लिए तो 50% डिस्काउंट भी है, तो अगर आप फीमेल है आपको एक्स्ट्रा बेनिफिट भी मिलता है, तो अपना अकाउंट ज़रूर ओपन कर ले। इसके अलावा वीडियो अच्छा लगे तो लाइक कर देना। इन चैनल पे नए हैं तो क्या करना है, कर लो यार सब्सक्राइब। 4 ईयर से प्रूव कर रहे हैं कि बेस्ट पॉसिबल लेवल्स और सेटअप आपको यही मिलेंगे, तो सब्सक्राइब ज़रूर कर लें।